गुड इवनिंग एंड अस्सलाम वालेकुम। फ्रेंड्स, आपके साथ Khurram Shahzad मौजूद हैं और आपसे बात कर रहे हैं हम एक बुक के बारे में। Tod Henry ने एक किताब लिखी, उसका नाम है Die Empty. Tod Henry as a participant एक ट्रेनिंग प्रोग्राम में बैठे हुए थे। सो स्पीकर ने सवाल पूछा सारे पार्टिसिपेंट से जो भी हॉल में मौजूद थे। उन्होंने पूछा कि दुनिया की सबसे कीमती ज़मीन कौन सी है? तो ऑडियंस में से लोगों ने जवाब दिया, अहराम मिस्र, जहाँ गोल्ड माइन है, जहाँ डायमंड माइंस हैं, जहाँ अरब में ऑयल के कुएँ हैं, ये वाली ज़मीन यकीनन महंगी तरीन ज़मीन है जो ज़मीन से जो मादनियात निकलते हैं, ऐसे कुछ आंसर्स दिए। Tod Henry मौजूद थे और वो ये सुन रहे थे। तो स्पीकर ने कहा कि नहीं, आप सबका जवाब गलत है। स्पीकर ने कहा कि देखें, ये ज़मीन अपने हिसाब से कीमती है, लेकिन मैं जिस ज़मीन की बात कर रहा हूँ वो कब्रिस्तान है, ग्रेवयार्ड। कब्रिस्तान, दुनिया में जितने भी कब्रिस्तान हैं वो सब कब्रिस्तान में इतने कीमती लोग अपना सारा टैलेंट लेके बगैर इस्तेमाल किए दुनिया में चले गए इस दुनिया से। काश वो सब लोग खुदा की तरफ से दी हुई अपनी सलाहियतें और अपनी काबिलियत इस्तेमाल करते इस दुनिया में, इस दुनिया को बेहतर बनाने के लिए, आम लोगों की ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए, तो आज ये दुनिया डिफरेंट होती। सो इसलिए दुनिया की सबसे कीमती ज़मीन जिसके नीचे अनटैप्ड, अनयूज्ड ट्रेजर्स टैलेंट की सूरत में दफन है, जो अब यूज़ नहीं हो सकते। Tod Henry ने ये बात सुनी और बाहर आने के बाद डिसाइड किया कि वो इस पे एक किताब लिखेंगे। उन्होंने किताब लिखी Die Empty, जिसमें उन्होंने ये बयान किया कि इंसान को अपनी कैपेसिटी में, अपने डिसिप्लिन में, अपने प्रोफेशन में, अपनी ज़िंदगी में कोशिश करनी चाहिए कि वो अपना मैक्सिमम टैलेंट यूज़ करके जाए। जब वो इस दुनिया से जा रहा हो तो वो ये कहते हुए कॉन्फिडेंट हो कि मुझे जो सलाहियतें खुदा ने दी, सोचने समझने की, बोलने की, बात करने की, बिजनेस करने की, जॉब करने की, वो मैंने सारी यूटिलाइज की और खुदा की दी हुई नेमतों का मुफीद और सही इस्तेमाल किया। सो ये पैगाम आप सबके लिए भी है कि हम as a nation, as an individual कोशिश करें कि अपनी सलाहियतें, अपनी काबिलियत, अपने अंदर खुदा की तरफ से दिया हुआ दिया हुआ गिफ्ट उसको इस्तेमाल करें और इस दुनिया को बेहतर बनाने में अपना रोल प्ले करें। God bless you all. खुदा हाफिज़।